आजकल कोरोना वायरस काफी न्यूज में चल रहा है, जो कि चीन में फैल रहा है, पर चिंता का विषय ये है कि ये इसके कुछ विक्टिम भारत में भी रिपोर्ट किए जा रहे हैं। खैर आइए जाने कि ये कोरोना वायरस है क्या और इसके के क्या लक्षण है और ये कैसे फैलता है। कोरोना वायरस वायरस क्या है? कोरोना वायरस वायरस का एक समूह है जो मैमल्स और बर्ड्स में बीमारियों का कारण बनता है। In fact, coronaviruses are enveloped viruses with a positive sense single-stranded RNA genome and with a nucleocapsid of helical symmetry. The genomic size of coronaviruses ranges from approximately 26 to 32 kilobases, the largest for an RNA virus. The name coronavirus is derived from the Latin corona, meaning crown or halo, which refers to the characteristic appearance of the virus particles, virions. They have a fringe reminiscent of a royal crown or of the solar corona. अगला सवाल है, कोरोना वायरस कैसे फैलता है? कोरोना वायरस प्रभावित व्यक्ति के संपर्क आने से होता है। जब प्रभावित व्यक्ति खांसता है, छींकता है तो आसपास के लोग को प्रभावित करता है। अगला सवाल है, कोरोना वायरस के लक्षण, साइंस एंड सिम्टम्स क्या है? अधिकांश कोरोना वायरस के लक्षण किसी अन्य अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के समान होते हैं, जिसमें बहती नाक, खांसी, गले में खराश और कभी-कभी बुखार भी शामिल है। ज्यादातर मामलों में आपको पता नहीं चलेगा कि आपको कोरोना वायरस है या कोई अलग सर्दी पैदा करने वाला वायरस, जैसे कि राइनोवायरस। अगला सवाल है, कोरोना वायरस का डायग्नोसिस कैसे किया जाता है? हेल्थ केयर सेंटर पे कुछ लेबोरेटरी टेस्ट्स किए जाते हैं, जैसे कि कफ का टेस्ट, सीरम, ब्लड का टेस्ट एटसेट्रा। अगला सवाल है, कोरोना वायरस से कैसे बचें? जो सबसे अच्छा उपाय है वो ये कि आप ऐसे किसी भी व्यक्ति जो ऐसे रोगों से ग्रसित है जैसे कि फीवर, कॉफ, खांसी, कोल्ड, तो कोशिश करें कि नजदीक न जाएं। कम से कम दो मीटर की दूरी बना के रखें। फेस मास्क लगाएं। गले न मिलें। हाथ न मिलाएं। साफ सफाई पे ध्यान रखें। अपने हाथ प्रॉपर साबुन से धोएं। अनावश्यक इधर उधर न जाएं। कोशिश करें कि कम से कम लोगों से मिलें। अगर किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम महसूस हो तो तुरंत ही नजदीकी चिकित्सा केंद्र पे जाके टेस्ट करवा लें। समय रहते टेस्ट हो जाने से कोई खतरा नहीं है, पर डिले होने पे ये काफी खतरनाक हो जाता है, जिसका इलाज मुश्किल और महंगा हो जाता है। तो प्रिकॉशन लें और स्वस्थ रहें।